इस चैनल पर हम आपके लिए मिस्टेरियस इंटरेस्टिंग फैक्ट और जानकरे सबरपूर वीडियोज लेकर आते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाए और आने वाले वीडियोज की नोटिफिकिशन जल्द से जल्द पाए पारवती घाटी हिमाचल प्रदेश के कुल्यू जिले में स्थित यह सुन्दर परिदुष्य और एड्रिलाइन रश का अनुबव करने के लिए एक उत्कुष्ट मिश्रन प्रदान करता है यदि आप प्रकुती के गोध में ठिटूर ना चाहते तो पारवती घाटे एक छुट्टी के लिए अधर श्थान है जैसलमेर यह सुन्दर शाथ थार रेगिस्तान के बीट स्थित है आप रेट के टीलों के माध्यम से उट की सफारी करने जा सकते है गडी सर जिल पर जाए तो पक्षियों और पानी के प्रेमियों के लिए भी समान रूप से लोगप्रिय है जैसलमेर के लिए की जाज करे या एक तरह से डेजर्ट नेशनल पार्क की यात्रा करे गोकर्ण साप समुद्य तटो, कम भीड, राच्षी, पच्चिम घाट के साथ करने टक के उत्तर में स्थित, गोकर्ण भगवान शीव और प्राचिन समुद्य तटो में समर्पित अपने मंदिर के लिए प्रसिद्ध है स्पीती स्पीती हिमाचल प्रदेश में हिमालाई परवट शुंकला में स्थित एक दूरस्त घाटी है यहां के संस्कूती और प्राकृतिक सुंदर्ता के लावा लिटिल तिबबत के रूप में लोकप्रिय, स्पीती भी अपने सुंदर पहाड़ों के बीज, ट्रेकिंग और जीप सपारी प्रदन करता है जो मनुरम परिदुरुष्य, ग्लेशियर और प्राचिन वातवरन का अनन्द लेते है लद्दाक, उत्तरी भारत में जम्बो और कश्मिर राज्य में स्थित लद्दाक या हाईव पास की भूमी बंजर है, फिर भी सुंदर क्षेत्र है धर्मशला, कांगडगहाटी और हिमाचल प्रदेश में दोलाधार परवत शुंकला में सामनी स्थित धर्मशला निच्चित रूप से आपके लिए एक जगह है रुशिकेश, एक तिर्तस तल जहाज जीवन प्रातना और त्योहरे के आसपास घूंता है रुशिकेश, उत्तराखन राज्य के निचले हिमालाई की तल हटी में स्थित है